विनर एक्टर और टीवी रेयलिटी शो बिग बॉस सीजन 13 के विनर सिधार शुकला के निधन से पूरी टीवी इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री में शो की लहर दौर पड़ी है फिल्म इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री के सितारी गहरे सदमे में डूबे हुए है जैसे ही दुखत खबर आई कि सिधार शुकला अब हमारे बीच नहीं रही है इस दुखत समाचार ने हर किसी को अंदर से जगजोर कर रख दिया है कोई भी यकीन नहीं कर पा रहा है कि सिधार शुकला अब हमारे बीच नहीं रही है बता दे आपको कि 40 साल की उम्र में हाट अटेक की चलते सिधार शुकला का निधन हो गया सिधार शुकला की निधन से गहरे सदमे में डूबे हुए है पॉपुलर अक्टर मॉडल आसीम रियाज जी हां आसीम रियाज भी सिधार शुकला के साथ रियालिटी शो बिग बॉज सीजन 13 में नजर आए बिग बॉज के एक्स कंटेस्टेंट आसीम रियाज बिग बॉज के सेकिंड रनर अप रही आसीम रियाज भी सिधार शुकला की याद में डूबे हुए है आसीम रियाज ने सोशल मीडिया के जरीए अपने दिल के दर्द को बया किया बता दे आपको कि आसीम रियाज ने सोशल मीडिया पर सिधार्त शुकला के साथ की खुपसूरत तस्वीरों को शेयर किया है बिक बॉस के घर में देखने को मिला भाईयों की बीच की ये प्यारी बॉंडिंग जिहां दौनों का याराना हर किसी को भागया था दौनों को ही सभी भाईयों की प्यारी जोडी कहने लगे थे आसीम रियाज ने सिधार्थ के साथ की दो प्यार भरी तस्वीरों को शेर करते हुए लिखा है I am gonna meet you in heaven brother रिप सिधार्थ शुक्ला और इसके साथ साथ आसीम ने broken red heart emotic भी शेर किया है इतना ही नहीं आसीम रियाज ने सिधार्थ के निधन से पहले ही एक पोस्ट शेर किया और इस पोस्ट के जरीए उन्होंने अपने दिल की बात को लिखा आसीम रियाज ने इंस्टेग्रेम स्टोरी पर बताया था कि वो बीते दिन काफी तूटा हुआ महसूस कर रहे थे आसीम रियाज ने अपनी जिम से तस्वीर को शेर करती हुए लिखा था मुझे नहीं पता मैं आज क्यों इतना तूटा हुआ महसूस कर रहा हूँ वर्काउट कर रहा हूँ लेकिन कोई फ्लो नहीं है हजारों बार ऐसा महसूस हो रहा है कि वो मुझे मारना चाहते हैं कोई एहसास नहीं बचा है हर कोई आज शोहरत और पैसों की पीछे भाग रहा है आपको पता है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ आसीम रियाज ने अपने इस पोस्ट के जरिये दिल के हाल को बया किया वहीं आसीम रियाज के इस पोस्ट को देखने के बाद हर कोई हैरानी चता रहा है ऐसा लग रहा है कि मानो जैसे आसीम रियाज को किसी बुरी खबर का आभास पहले से ही होने लगा था सिधार शुकला और आसीम रियाज बिग बॉस के घर में खुबसूरत बॉंडिंग शेर करते हुए नजराए अपनी दोस्ती की मिस्ताल देते हुए नजराए लेकिन बाद में दोस्ती दुश्मनी में भी बदल गई दोनों के बीच खुब लडाईयां हुई और दोनों के बीच अजीब सा कनेक्शन भी देखने को मिल गया आसीम रियाज सिधार शुकला की अंतिम विदाई में पहुँचे हैं आसीम रियाज भी सिधार शुकला को पल-पल याद कर रहे हैं हमारे इस रिपोर्ट में आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस